शेत्र के विश्य में बोलने का मौका दिया मोदे हमारे मंडिक शेत्र में ऐसी बहुत सारी कलाशैलिया है जो विलूप्त हो रही है हमारे हिमाचर परदेश में जो एक घर बनाने की कलाशैली है जिसे काटकुनी कहा जाता है वहाँ भेड और याक की उनों से विभिन वस्तर बनाया जाते है जैसे की जैकेट्स हो गए या टोपिया हो गए शॉल या स्वेटर्स बनाने की जो काम है जिनका बाहर के देशों में बहुत मुल्य मिलता है लेकिन हमारे यहाँ पर पूरी तरह से जो है ये जो एक्स्टिंक्ट हो रहे हैं उनको बढ़ावा देने के लिए क्या कदम लिये जा रहे है और साथ ही मैं ये भी कहना चाहूंगी कि हमारे हिमाचल का जो संगीत है खासकर जो स्पिती और किनौर या भरमौर के क्षेतर में पाए जाने वाला जो ट्राइबल उनकी जो कपड़े होगे उसके साथ में जो उनके फोक फॉर्म्स है आर्ट फॉर्म्स है वो भी विलुक्त होती जा रही है तो उनके विश्य में क्या कदम उठाए जा रहे है धन्यवाद शेतर के विश्य में बोलने का मौका दिया मौदे हमारे मंडिक शेतर में ऐसी बहुत सारी कलाशैलिया है जो विलुक्त हो रही है हमारे हिमाचल परदेश में जो एक घर बनाने की कलाशैली है जिसे काटकुनी कहा जाता है वहां भेड और याक की उनों से जो है विभिन वस्तर बनाये जाते हैं जैसे की जैकेट्स हो गए या टोपिया हो गए शॉल या स्वेटर्स बनाने के जो काम है जिनका बाहर के देशों में बहुत मुल्य मिलता है लेकिन हमारे यहां पर पूरी तरह से जो है ये जो एक्स्टिंक्ट हो रहे हैं उनको बढ़ावा देने के लिए क्या कदम लिये जा रहे हैं और साथ ही मैं ये भी कहना चाहूंगी कि हमारे हिमाचल का जो संगीत है खासकर जो स्पिती और किनौर या भरमौर के क्षेतर में पाए जाने वाला जो ट्राइबल उनकी जो कपड़े होगे उसके साथ में जो उनके फोक फॉर्म्स है आर्ट फॉर्म्स है वो भी विलुप्त होती जा रही है तो उनके विश्य में क्या कदम उठाए जा रहे है धन्यवाद शेतर के विश्य में बोलने का मौका दिया महोदे हमारे मंडिक शेतर में ऐसी बहुत सारी कलाशैलिया है जो विलुप्त हो रही है हमारे हिमाचल परदेश में जो एक घर बनाने की कलाशैली है जिसे काटकुनी कहा जाता है वहां भेड और याक की उनों से जो है विभिन वस्तर बनाये जाते हैं जैसे की जैकेट्स हो गए या टोपिया हो गए शॉल या स्वेटर्स बनाने के जो काम है जिनका बाहर के देशों में बहुत मुल्ले मिलता है लेकिन हमारे यहां पर पूरी तरह से जो है ये जो एक्स्टिंक्ट हो रहे हैं उनको बढ़ावा देने के लिए क्या कदम लिये जा रहे हैं और साथ ही मैं ये भी कहना चाहूंगी कि हमारे हिमाचल का जो संगीत है खासकर जो स्पिती और किनौर या भरमौर के क्षेतर में पाए जाने वाला जो ट्राइबल उनकी जो कपड़े होगे उसके साथ में जो उनके फोक फॉर्म्स है आर्ट फॉर्म्स है वो भी विलुप्त होती जा रही है तो उनके वीश्य में क्या कदम उठाय जा रहे है धन्यवाद शेतर के वीश्य में बोलने का मौका दिया हमारे मंडीक शेतर में ऐसी बहुत सारी कलाशैलिया है जो विलुप्त हो रही है हमारे हिमाचल परदेश में जो एक घर बनाने की कलाशैली है जिसे काटकुनी कहा जाता है वहाँ भेड और याक की उनों से जो है विभिन वस्तर बनाया जाते हैं जैसे की जैकेट्स हो गए या टोपिया हो गई शॉल या स्वेटर्स बनाने के जो काम है जिनका बाहर के देशों में बहुत मुल्य मिलता है लेकिन हमारे यहाँ पर पूरी तरह से जो है जो एक्स्टिंक्ट हो रहे हैं उनको बढ़ावा देने के लिए क्या कदम लिये जा रहे है और साथ ही मैं ये भी कहना चाहूँगी कि हमारे हिमाचल का जो संगीत है खासकर जो स्पिती और किनौर या भरमौर के क्षेतर में पाए जाने वाला जो ट्राइबल उनकी जो कपड़े होगे उसके साथ में जो उनके फोक फॉर्म्स है आर्ट फॉर्म्स है वो भी विलुप्त होती जा रही है तो उनके विश्य में क्या कदम उठाए जा रहे है धन्यवाद